दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे pm kisan सम्मान निधि योजना का फॉर्म रिजेक्ट हो गया है या आपका फॉर्म पेंडिंग में चल रहा है या आपका फॉर्म अप्रूवल हो गया है, और अप्रूवल हो गया है तो किस प्रकार का आपका मैसेज होता है और अप्रूवल होने के बाद में कितने इंस्टॉलमेंट का आपको पैसा मिलता है। कुछ किसान भाई का यहाँ से फॉर्म पेंडिंग में चल रहा है, state level पे पेंडिंग चल रहा है या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पेंडिंग में चल रहा है, तो state level से हम फॉर्म को कैसे वेरीफाई करा सकते हैं और जो फॉर्म डिस्ट्रिक्ट पे चल रहे हैं उस फॉर्म को कैसे हम अप्रूवल करा सकते हैं। यदि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है तो रिजेक्ट फॉर्म को आप सेल्फ अपडेशन कैसे कर सकते हैं, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। यदि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है उसका भी आपको समाधान मिल जाएगा, यदि आपका फॉर्म पेंडिंग में चल रहा है उसका भी समाधान मिल जाएगा, यदि आपका फॉर्म अप्रूवल हो गया है तो उसे रजिस्ट्रेशन नंबर को कैसे प्राप्त करते हैं, सभी का आपको समाधान एक ही वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों, सबसे पहले आपको pm kisan पोर्टल पे आ जाना है। जैसा कि हम pm kisan पोर्टल पे आ चुके हैं, उसके बाद में थोड़ा सा इसको डाउन करेंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पे मिल जाता है status self start farmer C S C। तो सिंपली आपको इस पर ओके कर देना है। जैसे कि आप इस पर ओके करते हैं तो उसके बाद में आपका नेक्स्ट विंडो यहाँ से ओपन हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद में जिस किसान भाई का आप स्टेटस चेक करना चाह रहे हैं कि इनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, अप्रूवल हो गया है या पेंडिंग चल रहा है, तो उन किसान भाई का आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर दर्ज कर देना है। आपको ये कैप्चा मिल रहा है, छोटा स्मॉल बड़ा जो भी है वो आपको यहाँ दर्ज करना है। उसके बाद में सर्च पे ओके कर देना है। अब दोस्तों, हमने कुछ किसान भाई का यहाँ से स्टेटस को लॉगिन कर लिया है, कुछ किसान भाई का यहाँ से फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, अप्रूवल हो गया है, कुछ किसान भाई का फॉर्म स्टेट पे पेंडिंग चल रहा है, डिस्ट्रिक्ट पे पेंडिंग चल रहा है। सबसे पहले हम जानेंगे जिन किसान भाई का जो फॉर्म होता है रिजेक्ट हो गया है, रिजेक्ट फॉर्म को कैसे पहचानें। ठीक है, अब हमने एक किसान भाई का यहाँ से फॉर्म को ओपन कर लिया है। इन किसान भाई का जो रजिस्ट्रेशन डेट है 2021 में इन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था, उसके बाद में इनका जो फॉर्म होता है अब जाके इनका फॉर्म रिजेक्ट बाय स्टेट आ गया था। इन किसान भाई का डिस्ट्रिक्ट से फॉर्म अप्रूवल हो जाता है, तहसील से फॉर्म अप्रूवल हो जाता है। जब लास्ट स्टेट आती है इन्हें हरी झंडी मिलने को होती है, जब इनका जहां से लाल झंडी मिल जाती है और स्टेट से इनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। अब दोस्तों, स्टेट से फॉर्म रिजेक्ट होने के आपको भी रीजन फॉर रिजेक्शन में आपको यहाँ से वजह आ जाती है, किस वजह से इनका फॉर्म स्टेट से रिजेक्ट हुआ है। तो आपको यहाँ पे सीधा देख लेना है कि इनका जो फॉर्म है new farmer due to land purchase, मतलब इनका जो ज़मीन है 2019 से बाद में इन्होंने परचेज की थी, मतलब होता है 2019 के बाद में इन्होंने ज़मीन को खरीदा था, उसके वजह से इनका जो फॉर्म होता है स्टेट गवर्नमेंट ने यहाँ से रिजेक्ट कर दिया है। रिजेक्ट बाय स्टेट आपको यहाँ से मैसेज प्राप्त हो रहा है। यदि आप एक नए किसान भाई हैं, फॉर्म को अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप भी यह गलती नहीं करें। इन किसान भाइयों ने यह गलती करी है, उन्होंने pm kisan सम्मान निधि का फॉर्म को आवेदन किया था और उसमें आपको एक परचेज डेट आती कि आपने ज़मीन किस डेट में खरीदी थी, किस सन में खरीदी थी। तो इन किसान भाई ने दो 19 के बाद में आपका जो ज़मीन का स्टेटस, ज़मीन की जो परचेज डेट होती है 2019 के बाद में यहाँ डाल दी थी, उसकी वजह से इनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। यदि आप अपना न्यू आवेदन करते हैं या सेल्फ अपडेशन करते हैं तो आप विशेष ध्यान रखें, उसमें आपको एक ज़मीन की परचेज डेट आती है कि आपने ज़मीन कब खरीदी थी या आपके नाम पर कब ज़मीन आई थी, तो आपको यहाँ पे 19 के पहले डालना है। जैसे कि आप 2019 डाल सकते हैं और 2019 डाल सकते हैं, 2018 डाल सकते हैं, 2016 डाल सकते हैं। इसका मतलब होता है कि आपको pm kisan सम्मान निधि के पात्र किसान हो जाते हैं। कुछ किसान भाई का यह मानना होता है कि हमने दो हज़ार 2021 में ज़मीन खरीदी है, 2023 में ज़मीन खरीदी है, 2020 में ज़मीन खरीदी है, तो हम pm kisan सम्मान निधि का फॉर्म अप्रूवल हो सकता है, pm kisan सम्मान निधि के पात्र किसान हो सकते हैं। हाँ दोस्तों, आप हो सकते हैं। फिलहाल जब आप ज़मीन की जो डेट डालते हैं वो 2019 से पहले की डालना है, 2018 डाल सकते हैं, 2016 डाल सकते हैं, तो आपका 100% फॉर्म अप्रूवल हो जाता है। जिन किसान भाई का यहाँ से फॉर्म रिजेक्ट हो गया है उसे सेल्फ अपडेशन कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको सिंपली pm kisan पोर्टल पर आ जाना है। जैसा कि हम pm kisan पोर्टल पर आ गए, उसके बाद में आपको यहाँ पे सेल्फ अपडेशन मिल जाता है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको यहाँ पे एक कॉलम मिलता है updation self registered farmer CSC। तो आप इसके जरिए अपना फॉर्म का सुधार कर सकते हैं, अपना जो ज़मीन का खतौनी होता है उसे अपलोड कर सकते हैं, खतौनी का साइज आप अपलोड कर सकते हैं। खतौनी का साइज आपको कम बना लेना है, जैसे खतौनी का जो पीडीएफ फॉर्मेट होता है और उसमें जो साइज होता है वो आपको 100 के बी या 150 के बी या 100 के बी, 180 के बी के अंदर रखना है, तो आपका जो पीडीएफ होता है वो अपलोड हो जाएगा और आपका फॉर्म बैक नहीं होगा और आपको एक ही बार में आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है। कुछ किसान भाई का यहाँ मानना होता है कि हमारी जो साइट होती है बैक हो जाती है, फाइनल सबमिट नहीं हो रहा है, तो उन किसान भाई को लिए भी हम बताते हैं, यदि आप जल्दी से फॉर्म को अप्लाई कर देते हैं और जो पीडीएफ साइज है वो आपको 100 के बी के अंदर रखते हैं तो आपका फॉर्म 100% अप्रूवल हो जाता है, 100% आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भी प्राप्त हो जाता है। इस पे भी मैंने वीडियो काफ़ी बना रखी है, इसका जो सेल्फ अपडेशन कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी, उसे देखने के बाद अपना जो सेल्फ अपडेशन होता है उसे कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों कुछ किसान भाई का मानना होता है कि हमने फॉर्म को अप्लाई कर दिया है, उसके बाद में हमें पता नहीं चल रहा है कि हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, अप्रूवल हो गया है। अब दोस्तों हमने सबसे पहले आपको बता दिया जे यदि आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है तो रिजेक्ट बाई स्टेट आ जाता है, रिजेक्ट बाई डिस्ट्रिक्ट हो जाता है, दोनों का काम आपको सेम है, सेल्फ अपडेशन पे जाके अपना फॉर्म को सुधार कर सकते हैं। दोस्तों कुछ किसान भाई का यहाँ मानना होता है, जिन किसान भाई ने फॉर्म को यहाँ पे आवेदन कर दिया है, रजिस्ट्रेशन कर दिया है, उसके बाद में उन किसान भाई को पता नहीं चल रहा है कि हमारा फॉर्म अप्रूवल होगा या नहीं होगा या डिस्ट्रिक्ट से रिजेक्ट हो जाएगा। तो इन किसान भाई का हमने एक फॉर्म को लॉगिन कर लिया है, इनका जो रजिस्ट्रेशन डेट है 2022 रजिस्ट्रेशन डेट है और रीजन फॉर रिजेक्शन में इन्हें एक भी मैसेज प्राप्त नहीं हो रहा है। यह डिस्ट्रिक्ट बरेली के रहने वाले हैं और यहाँ से स्टेटस यहाँ से मिल जाता है pending for approval sub district block level. तो इनका मतलब होता है इनका जो फॉर्म है ब्लॉक में पेंडिंग चल रहा है, ठीक है।
यदि आपको यहाँ पे ब्लॉक का कोई भी मैसेज आता है तो इसका मतलब होता है कि आपका फॉर्म ब्लॉक में पेंडिंग चल रहा है, या अपना जो फॉर्म होता है कृषि विभाग से भी आप अपना फॉर्म को ठीक करा सकते हैं। यदि आप यूपी के रहने वाले हैं, जैसा कि यह डिस्ट्रिक्ट बरेली है और स्टेट उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, तो यह फॉर्म इनका जो होता है तहसील से भी ठीक हो जाता है, ब्लॉक से भी ठीक हो जाएगा और कृषि विभाग से भी इस फॉर्म का भी आप संशोधन करा सकते हैं। इस फॉर्म का आप यहाँ से अप्रूवल करा सकते हैं। आपको डॉक्यूमेंट हार्ड कॉपी लेके जाना है। डॉक्यूमेंट की जो एलिजिबिलिटी होती है आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए और ज़मीन की जो खतौनी होती है वो आपके पास में होना चाहिए और आपको जो नोडल अधिकारी होते हैं, चाहे तहसील में होता है आपको या ब्लॉक में जाना हो या कृषि विभाग में, तो आपको वहाँ जाना है और उनके आपको बात करनी है और उनसे अपना फॉर्म को अप्रूवल करा लेना है दोस्तों, ठीक है। कुछ किसान भाई का यहाँ मानना होता है कि उनका जो फॉर्म है वेरीफाइड डिस्ट्रिक्ट हो गया है, ब्लॉक से वेरीफाई हो गया, state level पे उनका फॉर्म पेंडिंग चल रहा है, तो अप्रूवल नहीं मिल रहा है, काफ़ी समय हो गया है, एक महीना हो गया है, दो महीना हो गए हैं, कुछ किसान भाई को यहाँ एक साल हो चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको हम बताते हैं, यदि आपका डिस्ट्रिक्ट से वेरीफाई हो गया है और state level पे वेरीफाई होने को रह गया है, तो जिन किसान भाई को state level पे फॉर्म वेरीफाई होने को रह गए हैं तो वो किसान भाई आपको फरवरी के 25 फरवरी के लास्ट में आपको यहाँ पे फॉर्म अप्रूवल 100% हो जाएगा। 25 फरवरी 20 फरवरी आपको यहाँ देख लेना है और जो भी फॉर्म state level पे चल रहे हैं वो आपको यहाँ पे अप्रूवल 100% मिल जाएगा। और अप्रूवल होने के बाद में जो आपकी इंस्टॉलमेंट का पैसा मिलेगा, पहले जो इंस्टॉलमेंट का पैसा मिलेगा वो आपके मार्च के पहले सप्ताह में मिल जाता है, 3 या 4 तारीख को आपको पैसा मिल जाएगा, वो आपको पहले इंस्टॉलमेंट का पैसा आपके 100% आपके खाते में मिल जाता है। अब दोस्तों जिन किसान भाई का फॉर्म 100% वेरीफाई हो गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त हो गया है, तो उन किसान भाई को एक मैसेज अलग से प्राप्त होता है। जैसे कि इन किसान भाई का हमने स्टेटस को लॉगिन कर लिया है और यह भी किसान भाई उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, डिस्ट्रिक्ट बदायूं के रहने वाले हैं और इनका जो रजिस्ट्रेशन डेट है 2021 में इनका registration date, reason for rejection में इन्हें कोई भी मैसेज प्राप्त नहीं होता है और इनका फॉर्म 100% वेरीफाई हो गया है और इन्हें रजिस्ट्रेशन नंबर भी प्राप्त हो गया है। यदि आपके फार्म स्टेटस में आपको भी है मैसेज प्राप्त होता है, farmer has already has been registered pm kisan portal, please check your status farmer corner and beneficiary status, यह मैसेज आपको भी प्राप्त होता है तो आपका 100% फॉर्म वेरीफाई हो गया है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी प्राप्त हो गया है। यदि दोस्तों आपको यह मैसेज प्राप्त होता है तो रजिस्ट्रेशन नंबर को आप कैसे निकालेंगे? रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने के लिए आपको pm kisan पोर्टल पे बैक आ जाना है, आपको यहाँ पे आ जाना है, now your status से इसे ओपन कर लेना है, इस पर क्लिक करेंगे now your status पे और दोस्तों जैसे कि आप क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है। दोस्तों हमारे पास में रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो रजिस्ट्रेशन नंबर हम कैसे निकालें, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे एक कॉलम मिलता है now your registration number, तो आप सिंपली इस पर कर देंगे क्लिक, आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च दो कॉलम मिलते हैं, आप मोबाइल नंबर के जरिए भी आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हैं, आधार कार्ड नंबर के जरिए भी कर सकते हैं। तो सिंपली आप आधार कार्ड पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर दर्ज कर देना है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों उसके बाद में आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर दर्ज कर देना है, जो भी आपका आधार कार्ड होता है वो आपको यहाँ दर्ज कर देना है। और उसके बाद में आपको यह कैप्चा मिल रहा है, कैप्चा फिल कर देना है।
उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो जो आपके मोबाइल पे, आपके आधार कार्ड पे एक मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होता है, जो आपके आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होता है उस पर आपका एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को डालने के बाद में आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो आपका यहाँ से लॉगिन हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ से मिल जाता है। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। उसके बाद में आप बैक आएंगे और दोस्तों उसके बाद में आपको फिर से इसी कॉलम पे चले जाना है, नोवेयर स्टेटस को इस पर लॉगिन कर लेना है और इस पर लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल कर देना है। और दोस्तों जैसे ही इसे लॉगिन हो जाता है तो आपके पास में जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको यहाँ से सिंपली डाल देना है। जैसे कि आप रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल देते हैं, उसके बाद जैसे ही कैप्चा डालेंगे और गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, जो आपका ई केवाईसी करते समय जो आपने मोबाइल नंबर दिया था उस पर आपका एक ओटीपी जाता है और ओटीपी जैसे ही दर्ज करेंगे तो आपका जो स्टेटस होता है लॉगिन हो जाएगा। अब स्टेटस लॉगिन होने के बाद में कुछ किसान भाई को यहाँ समस्या भी आ सकती है, कुछ किसान भाई का यहाँ नो रिकॉर्ड भी फंड होता है, उनका स्टेटस लॉगिन नहीं होता है। तो ऐसे किसान भाई का यदि आपका स्टेटस लॉगिन नहीं होता है और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त हो गया है तो कम से कम आप 10 दिन का वेट करें। 10 दिन के बाद आप दोबारा से ट्राई करेंगे तो आपका स्टेटस लॉगिन हो जाता है। यदि आपका स्टेटस लॉगिन हो गया है और उसमें भी आपका लैंड सीटिंग नो आ रहा है, ई के वाई सी नो आ रहा है, आधार कार्ड सीटिंग नो आ रहा है, तो दोस्तों टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कुछ दिन वेट करें, उसके बाद में है अपडेट हो जाता है, pm kisan पोर्टल अपडेट हो जाता है तो आपका जो स्टेटस होता है वो भी आपका अपडेट, आपका जो स्टेटस होता है वो भी आपका अपडेट हो जाता है। और चाहे आपका आधार कार्ड सीटिंग होता है, लैंड सीटिंग होता है, ई के वाई सी होता है, वो सब कुछ आपका यस हो जाता है। यदि दोस्तों आपके फॉर्म में और भी कोई प्रॉब्लम होती है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना मैसेज जरूर छोड़ें और उस मैसेज के जवाब आपको 100% दिया जाता है। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, उसके लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत दोस्तों।